हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू मैं चैनल दोस्तों मैं शाही नसेन और नासमर राजपूत आज आप लोगों के लिए बहुत ही लेटेस्ट अपडेट के साथ आए हैं आप सब को पता है कि गुस्मिंदर सर का आज सेशन था कुछ नांसर सेशन क्योंकि संडे में हमेशा को आज गुस्मिंदर सर को सुनने के लिए थे और इनफेक्टल यूट्यूब पर क्या और दूम में क्या मतलब पूरा भरा हुआ था तो को फ्रेंड्स आज को चुछ आंसर सेशन था बड़ नहीं लेकिन एक्साइटमेंट इतना था और जो सेशन था वो पूरा ही बहुत ह सेशन को लेके तो उसी कि मैं कुछ अपडेट्स आपको देना चाहूंगी जैसे कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि 30th of March को हम लोग हैदरबाद के थे जिसमें की 30 लोग स्लैक्ट किये गए थे हैदरबाद के लिए जिसका कि नाम था दिटाउप और वहां पर गुस्मिंदर सर को स्लैक्ट किया गया था बॉस्ट्रन के लिए उन्होंने वहां पर वो लाइव इवन्ट पूरा का पूरा देखा जिस तरह से वे उन्होंने महां पर अपनी शेयरिंग रखी हम उसी को बताएंगे जबसे पहले तो उनसे पूचा गया कि महां पर गए थे, रियालिटी क्या थी इस मितिंग की जैसे हम अमिशा उन्हें कहते ह। सोर्ज woods behind the force तो पहर गुस्मिंदर सर ने आपनी सारी डिटی लग रही थी तो बहुत अच्छी बात कही गुस्मिंदर से ने जहां पर दोस्तों हम लोग काम करते हैं किसी भी फील्ड में हो चाहे हम और जब उसका ग्रोथ होता है तो वाकिए में बहुत प्राउट फील होता है और उसी तरह से कुछ लोग हैदराबाद गए उन्होंने प पहुंचे और सुबह साड़े पांच घंटे की फ्लाइट थी और जो है वो बहुत जादा बीजी थे विद हैदराबाद विद दुबाई विद बॉस्टन तीनों जगह पर पूरी तरह से बीजी थे सब से कम्मिनिकेशन करना इधर हैदराबाद ओफिस से दर दुबाई ओ किये थे सबी लोगों के लिए कि दूई में जूली थी क्रिस जॉंसन थे पीटर सरूर थे बिल्ं विलियंस ते माइकल विलियंस थे और गुस्मिंदर सर थे और बी जूली सुजी और भी बहुत सारे हमारे सीनियर लीडर्स थे वहाँ पर लीडर्स नहीं कहेंगे दोस्तों प्राउट फाउंडर्स थे वहाँ पर शन एक बड़ा अच्छा इंसिडेंट बताया गुस्मिंदर से ने जैसे कि हम लोगों का बताया कि उनके लिए था ओफर हैदराबाद से भी और बॉस्ट्टन से भी तो इनकी बेटी ने मना करा पाप आप मत जाओ आप हैदराबाद क् लेकिन आपको तो एच से मिलना है तो आप बॉस्टन जाओ तो बॉस्टन की जो जुरॉनी थी दोस्तों वह साड़े पांच गुंटे की थी और बहुत लंबा सफर था और डारेक्ट कोई फ्लाइट नहीं थी वहां के लिए वहां पर सर पहुंचे जो बताया गुस्मिंद थे कि मुझे इतना रिस्पेक्ट मिला था तो मुझे लग रहता मैं क्या हूँ जैसे हम लोगों ने फील किया हम लोग हैदरबाद आफिस गए और वहां पर आप सभी को पता है जो लोग गए थे और जो लोग नहीं भी गए उन्होंने भी देखा होगा कि इतना रिस्पेक और बंगलादेश के लीडर्स को भी आईश बहुत अची तरह जानते हैं और उन्होंने कहा जैसे ही मतलब अचानक एश मेरे सामने आये तो हमारा एक आई कांटेक्ट हुआ और मुझे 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 बहुत अचा पील हो रहा है दोस्तों बताते में आई कांटेक्ट हुआ पिर वहाँ से भाग करके आईश और जल्दी ते गुस्मिंदर सर के पास आया उनको हग किया दैन इस हग को जो है आप सभी ने देखा जो कि पीटर सुरूर सर ने इसको कैप्चर किया सो थैंक्स है उनका भी कि हम उस परडिकुलर पिक को देख पाए उस परडिकुलर इव खटा कर दिया तो आईश थी बात है आईश बहुत प्राउट फील कर रहे थे इंडियन फाउंडर के ओपर भी और गुस्मिंदर सर बहुत खुछ थे आईश से मिलकर के और बहुत सारी बात है उनने चोटी चोटी बी शेयर की तो और मतलब बताया के वेबिनार में तो थे अगर वो नहीं होते तो शाइज यह सब चीज़े इतनी असान नहीं थी दो देखिए जब हम बिलकुल कॉन्फिडन्स होते हैं किसी चीज़ को ले करके तो हमें वो वो पावर वो आँखों में आंके डाल के बात करना है अश का सभी लोगों से क्यूंकि वो पूरी तरह से क वो लंच करने या मतलब बहुत सारी चीज़े और बताया उन्होंने कि हमने आश के साथ एंजॉय किया डान्स किया खाना खाया इतने घंटों के मतला हम लोगों नहीं किया वहां पर तारा जो एक्सपेंस था बॉस्टर जाने का गुस्मिंदर सर ने अपना ओन किया था क्य आश मफारा जो कि हर चीज़ का बहुत ही छोटी छोटी चीज़ों का भी दिहान वनना वो सोचते कि चलो यह सब चीज़ों तो बात में हैं लिकिन उनको दिहान तक गुस्मिंदर अकेले आए हैं अपने आप इसमेंट करके आए हैं सारा कुछ और उन्होंने उस चीज़ को कुछ किया और हम सब आपके साथ हैं इस सब चीज़ों में और आने वाले टाइम में फ्रेंट बहुत कुछ होने वाला है तो स्टे ट्यून फ्रेंट्स ने बताया कि 120 इंच स्क्रीन हमारे पास दुबई में हैं जहां पर कंटीनियों हमारे एड्स चलते रहेंगे और डैफ को वाकि सोने तक का वक्त नहीं होता हम लोग सोचो चोटे चोटे वैबिनार करते हैं तो हम लोग इतना सिंसेर ली करते हैं कि हमें टाइम नहीं मिल पाता कि लॉबी अभी खाना करें अच्छ अभी वैबिनार का टाइम है अभी यह कर रहे हैं अभी वैबिनार का टाइम है जैसे कि अभी उन्होंने बोला we are on the very top where your ear will pop पर अच्छी बात यह थी कि एश सबसे थोड़ी थोड़ी देर बाद मतलब थब से ही उन्होंने feedback लिया और और जितनी भी लोग थे सारे experience से जहां कि माइकल विलियम सर ने बोला कि देखे पूरी calculation मेरे पास है आप लोग परशान ने होई है don't worry about that सारी calculation है कितना बड़ा on passive है और एश का जो style था वो तो बिलकुल अलगी है दोस्तों काम करने का और फिर सारी बाते आपने देखी भी के driver story गुसमेंदरसन ने बताई किस तरह से driver को जो है जो आइन करवाया वहां के कह सकते हैं ये बात कि on passive जो है बलकुल ready है launch के लिए और बहुत कुछ यहां पर होने वाला है फ्रेंट बीस लोगों के साथ जो है आज बलकुल positive थे memorable trip रहा ये उनके साथ बिलियम्स के बारे में बताई जी हैं दोस्तों बात कर रहे थे डॉक्टर बिल विलियम्स की जो की बहुत हमबलनेस उनके अंदर थी बहुत polite थे और बताया कि देखिए दो वीडियो से ऑन passive का जो सफर है वो शुरू हुआ और आज कहां पहुचा बुर्च खलीफा यानि क देखा यहां पर और आप में देखा भी होगा फ्रेंड्स उसन इवंट में के आश के जो हैं खुशी क्यास होते कि वो इतना बड़ा उन्होंने सूचा और उन्होंने उसको कड़ दिखाया जब हम कभी सकसेस होते हैं तो डेफिनिटली हमरी जो एक आँखे हैं वो भर आती हैं क्योंकि मैं वेबिनार्स में रहती हूं मैं अगर कहीं जा रही हूं कहीं मिटिंग में जा रही हूं तो सभी लोगों का बहुत सपोर्ट रहता है फैमली में तो बिना फैमली सपोर्ट के आप दोस्तों कुछ भी नहीं कर सकते और एक चीज़ देखी कल मैंने आप बहु 50 डॉलर 30 डॉलर 25 डॉलर 25 डॉलर 25 जार रुपए तो नियर मतला आप डिफरेंस देखिए दोस्तों कि कितना जबर्दस आश ने मार्केटिंग चुरू करी है कि इस तरह से हम लाएंगे तो हमारे पास जादा से जादा कस्टूमर्स आएंगे तेना आने वाले कुछ दिनों में या कुछ महीनों में हम कहां होंगे हम बहुत टॉप पर होंगे और फ्रेंट्स मैं तो यही को होंगी कि प्लीज रिस्पेक्ट फ्रेंड्स हमारे दो ओफिसेंग वन थाटी फ्लोर पर और 151 फ्लोर पर जो पने प्लोर पर वहां पर सारों इनोवेट्व होंगे वो लोग अपने काम करेंगे उनको कोई डिस्टरब नहीं करेगा देन वन फिटी वन फ्लोर अन दे टॉप है तो हम वहां जाकर के हिदरबाद गए उन थे अपनी अपनी शेरिंग रखी बहुत जबर्दस थी सो फ्रेंड स्टे ट्यून फ्यूचर में पूंखा आपको भी मिलेगा हिदरबाद जाने का बस्टर जाने का दुबई जाने का डाफिनिटली सो बहुत अच्छा सेशन था बहुत मज़ा आया थां झाल